Hello students, welcome to BAIND EDUTECH. Class 11th accountancy unit third recording of business transactions हमारा चल रहा था, जिसमें हमने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था कैश बुक। तो कैश बुक के बारे में, उसके सारे कंसेप्ट के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ रखा है, सब कुछ हमने जान रखा है। और साथ ही साथ लास्ट वीडियो में मैंने एक प्रॉब्लम को भी डिस्कस किया था, जिससे मैंने उस प्रॉब्लम की सहायता से आपको एक कैश बुक बनाना सिखाया था। तो सारे कंसेप्ट को मैंने आपको बता दिया है कि कैश बुक जो है आपका वो रियल अकाउंट के रूल से चलता है, यानी डेबिट वाट कम्स इन, जो भी आपका आएगा पैसा बिजनेस में रिसीट होगा उसे हम डेबिट करेंगे और जो भी जाएगा उसे हम क्रेडिट करेंगे, यानी जो भी पेमेंट होगा उसे हम क्रेडिट करेंगे। और cash book cash system of accounting को फॉलो करता है, तो इसमें कोई भी क्रेडिट ट्रांजैक्शन आपका नहीं आएगा। तो यूनिट थर्ड हमारा जो चैप्टर हम स्टार्ट किए थे ये है आपका कैश बुक, जिसमें हम सिंगल कॉलम कैश बुक के बारे में आपको बता रहे थे। ये है आपका डेबिट साइड और ये है आपका credit side. Date, particulars, ledger folio और यहाँ पर अमाउंट का column. Date, particular, ledger folio और यहाँ पर अमाउंट का कॉलम। तो ये आपका कैश बुक का फॉर्मेट है। सबसे पहले डेट, फिर पार्टिकुलर, लेजर फॉलियो, अमाउंट, ये आपका डेबिट साइड हो गया, और date, particular, ledger folio, amount, ये आपका क्रेडिट साइड हो गया। इसके बाद आज भी हम सिंगल कॉलम कैश बुक के बारे में बात करेंगे। सिंगल कॉलम कैश बुक यानी जो भी बिजनेस में कैश से रिलेटेड जितना भी ट्रांजैक्शन होगा उसको हम सिंगल कॉलम कैश बुक में रिकॉर्ड करेंगे। और इसके बाद जो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे वो है आपका डबल कॉलम कैश बुक, यानी cash book with bank column. उसमें कैश कॉलम भी रहेगा, बैंक कॉलम भी रहेगा। कैश कॉलम जो बिजनेस में कैश से रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होगा वो कैश कॉलम में जाएगा, और बिजनेस का जो भी बैंक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन होगा वो बैंक कॉलम में जाएगा। तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। चलिए सबसे पहले हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और सिंगल कॉलम कैश बुक को और अच्छे तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। तो पढ़ते हैं हम सवाल अपना। Enter the following transactions in a single column cash book. जो ट्रांजैक्शन आपका गिवन है उसको आपको रिकॉर्ड करना है सिंगल कॉलम कैश बुक में, मतलब सिर्फ कैश कॉलम आपका इसमें रहेगा। सबसे पहला आपका लिखता है 1 फरवरी 2018 आपका ईयर है। 1 फरवरी को लिखता है बैलेंस इन शॉप कैश 40,000। तो सबसे पहले यहाँ पर हम डेट लिख देंगे 2018, डेट के कॉलम में 2018। 1 फरवरी को क्या होता है, 1 फरवरी, यहाँ लिखेंगे टू बैलेंस BD, कितना बैलेंस दिया हुआ है? 40,000। कहने का क्या मतलब है, ये बैलेंस बीडी हम यहाँ पे क्यों लिखें? इसके पहले पिछले मंथ जो हम CASH BOOK मेंटेन किए होंगे जनवरी मंथ का था, और उसके लास्ट में जब आप जनवरी मंथ वाले को बैलेंस किए होंगे 31 जनवरी को, तो लिखे होंगे by balance CD carried down, और वो इस मंथ में आया तो बना 1 फरवरी को to balance BD brought down, वहाँ से लेकर के आए हम इसको, और 40,000 अभी कैश शॉप में, दुकान में, बिजनेस में है। अब इसके बाद देखते हैं कि ट्रांजैक्शन नंबर 2 क्या है आपका, क्या कहता है? कहता है 5 फरवरी को bought goods C G S T, S G S T six six percent है आपका, और 30,000 का सामान खरीदे हैं। यहाँ पर कोई भी पार्टी का नाम नहीं दिया हुआ है। 2018 पहले हम आपको जर्नल एंट्री बना करके CASH BOOK बनाना सिखाएंगे। आपको जर्नल एंट्री बनाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपका जर्नल एंट्री पे कमांड है तो आप ऐसे ही CASH BOOK बना लोगे। तो जब भी हम आपसे सवाल पूछेंगे एग्जामिनेशन वगैरह में, तो आप जर्नल एंट्री बना करके CASH BOOK नहीं बनाओगे, आप सीधा CASH BOOK बनाओगे। यहाँ पर हम आपको समझाने के लिए जर्नल एंट्री बना रहे हैं। तो 2018 फरवरी 5, 5 तारीख को क्या हुआ, गुड्स परचेज किया गया है। कोई भी पार्टी का नाम नहीं दिया कि किससे परचेज किया गया है, नाम नहीं दिया गया है, तो इसका मतलब ये कैश परचेज है और साथ में जीएसटी भी है। तो क्या जर्नल एंट्री बनाएंगे, परचेज अकाउंट डेबिट। जब आप गुड्स परचेज करोगे तो वहाँ पर जो जीएसटी लगेगा वो इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी लगेगा। इसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेंगे। इनपुट सीजीएसटी अकाउंट और इनपुट एसजीएसटी अकाउंट, और कैश में परचेस किए हैं तो टू कैश अकाउंट। कितने का टोटल परचेस है, 30,000 का, तो आप 30,000 लिख दोगे परचेस के सामने। इसके बाद इनपुट सीजीएसटी 6% है, तो 6% अगर आप निकालोगे 30,000 का तो ये आएगा आपका 1,800 रुपया, और इनपुट एसजीएसटी 30,000 का 6% 1,800, तो टोटल हो जाएगा 33,600 रुपीज़। क्लियर है? अब यहाँ पर इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी को हमने डेबिट क्यों किया? इसीलिए इसको हमने डेबिट किया क्योंकि ये हमारे लिए एसेट है। क्यों? क्योंकि बाद में हम इससे कस्टमर से वसूल कर लेंगे। तो जितना भी आप जब सेल करोगे तो कस्टमर से लोगे आउटपुट सीजीएसटी एसजीएसटी। जब आउटपुट जीएसटी को इनपुट से माइनस कर दोगे तो जो बैलेंस होगा उसको आप गवर्नमेंट को पे करोगे। तो फिलहाल यहाँ पर हम इसको डेबिट इसलिए क्यों किए, क्यों किए, क्यों किए क्योंकि ये हमारे लिए क्या है, एसेट है। तो एसेट जब भी बढ़ता है तो डेबिट होता है। क्लियर है?
इसीलिए हम यहाँ पर इसको डेबिट कर दिए। अब कैश बुक में हमको मतलब है सिर्फ कैश से, यहाँ पर आपका कैश क्रेडिट है, इसीलिए हम कैश को यहाँ पर क्रेडिट साइड में लिखेंगे। कितना लिखेंगे? Thirty three thousand six hundred rupees, लेकिन नाम जाएगा सारे डेबिट साइड वाले का। तो यहाँ पर हम लिखते हैं thirty thousand rupees, eighteen hundred rupees और एटीन हंड्रेड रुपीज़। यहाँ लिखते हैं हम बाय थर्टी थाउजेंड के सामने purchase account by input CGST account by input SGST account, और यहाँ पे हम डेट डाल देंगे फरवरी फाइव। क्लियर है? इसके बाद हम दूसरा ट्रांजैक्शन देखते हैं। सात तारीख का ट्रांजैक्शन है, उसे हम देखते हैं क्या है। कहता है सोल्ड गुड्स। अब यहाँ पे सामान को क्या किया गया है, बेचा गया है। इस पर भी सी जी एस टी है सिक्स परसेंट और एस जी एस टी है यहाँ पर सिक्स परसेंट। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या करेंगे। इसको हम लिखेंगे सात तारीख, सात फरवरी का है। सोल्ड गुड्स, सामान बेचा गया, तो कैश आएगा, डेबिट पार्ट कम्स इन, और यहाँ पर टू सेल्स अकाउंट। इसके बाद जब आप सेल करते हो तो यहाँ पर जो जीएसटी लगेगा वो आउटपुट जीएसटी लगेगा, तो लिखेंगे टू आउटपुट सीजीएसटी अकाउंट और टू आउटपुट एसजीएसटी अकाउंट। अभी हम इसको क्लियर करेंगे कितने का है। फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आपने सेल किया है, तो सेल के सामने आप लिख दो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। और इस पैंतालीस हज़ार रुपये पर कितने का आपका जीएसटी है, सिक्स परसेंट का। अगर आप इसको सिक्स परसेंट निकालोगे पैंतालीस हज़ार का, तो यह आएगा आपको टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड, और यहाँ पर आएगा input C G S T two thousand seven hundred, input S G S T two thousand seven hundred. जब आप इसको टोटल करोगे तो ये आएगा fifty thousand four hundred rupees. Clear है? यहाँ पर आउटपुट सी जी एस टी और एस जी एस टी को हमने क्रेडिट क्यों किया? क्योंकि ये आपके लिए लायबिलिटी है और लायबिलिटी बढ़ता है तो क्रेडिट करते हैं। आउटपुट में से इनपुट को घटा देंगे तो जो बैलेंस होगा वो गवर्नमेंट को पे किया जाएगा। फिलहाल ये आपके लिए लायबिलिटी है और लायबिलिटी बढ़ता है इसलिए हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर आउटपुट C G S T S G S T को हमने क्रेडिट कर दिया। हम बना रहे हैं कैश बुक, और कैश बुक में हमें सिर्फ किससे मतलब है, कैश से मतलब है। तो कैश डेबिट है पचास हज़ार चार सौ रुपया से, कैश को हम डेबिट करेंगे पचास हज़ार चार सौ रुपये से, और यहाँ पर जो भी नाम जाएगा वो क्रेडिट साइड वाले का नाम जाएगा। तो यहाँ लिखते हैं हम to sales account Forty five thousand rupees to output CGST account two thousand seven hundred rupees to output SGST account two thousand seven hundred rupees और डेट डाल देंगे फरवरी सेवन। क्लियर है बात? तो इस तरीके से हम CASH BOOK में सारे चीज़ों को रिकॉर्ड करेंगे और हमको क्या देखना है, तो बस हमको यही देखना है कि कैश कहाँ है, कैश डेबिट हो रहा है या कैश क्रेडिट हो रहा है, बस हमें इस पर ध्यान देना है, ऑटोमेटिकली आपका सब कुछ बनता जाएगा। इसके बाद क्या ट्रांजैक्शन है हम देखते हैं। अभी हम आपको जर्नल बना करके समझा रहे हैं, बाद में आपको जर्नल बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप ऑटोमेटिकली इसको कर लोगे। सात तारीख के बाद आपका दस तारीख को क्या हो रहा है, paid to Yashpal and sons on account. आप यशपाल एंड सन को पैसा पेड कर रहे हैं तो debit the receiver Yashpal and son debit हो जाएगा, यशपाल एंड सन्स डेबिट, और टू क्या पे कर रहे हैं पेमेंट, कैश, तो cash account credit, debit the receiver, credit what goes out. ये हो जाएगा आपका सिक्स थाउजेंड रुपीज़। हमें मतलब है कैश से, कैश यहाँ पे क्रेडिट है, कैश को हम क्रेडिट करते हैं यानी CASH BOOK को हम क्रेडिट करेंगे सिक्स थाउजेंड रुपीज़ से, और यहाँ पर जाएगा बाय डेबिट साइड वाला यशपाल एंड सन्स, और डेट डाल देंगे यहाँ पर फरवरी टेन। बहुत सिंपल है। दस तारीख के बाद क्या ट्रांजैक्शन है वो देखते हैं। Fourteen February, received from Rahul brothers and discount allowed. यहाँ पर हम रिसीव कर रहे हैं राहुल ब्रदर्स से, मतलब हम उसको सेल किए होंगे, अब उससे हम पैसा रिसीव कर रहे हैं और डिस्काउंट दे रहे हैं। जर्नल एंट्री पहले आप बना लीजिए, क्या है आपका कैश अकाउंट डेबिट, इसके बाद डिस्काउंट दे रहे हैं तो नॉमिनल अकाउंट के रूप से debit all expenses, discount allowed account को हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे, और पैसा कौन दे रहा है, क्रेडिट the giver, giver कौन है यहाँ पर, राहुल ब्रदर्स, तो लिख देंगे राहुल ब्रदर्स। राहुल ब्रदर्स को पैसा देना है, टोटल कितना, ten thousand rupees. Ten thousand rupees Rahul brother को देना है, और डिस्काउंट कितना दिए हम उसको, दो सौ रुपये। तो मेरे पास कैश आया कितना, नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का कैश हमारे पास आ गया। हमको सिर्फ कैश से मतलब है, कैश यहाँ पर डेबिट हो रहा है नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड से CASH BOOK को हम डेबिट कर देंगे, नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड से हमने CASH BOOK को डेबिट कर दिया, नाम जाएगा टू राहुल ब्रदर्स।
राहुल ब्रदर्स, और यहाँ पे हम डेट डाल देंगे फोर्टीन्थ फरवरी 2018। चलिए इसके बाद है 16 तारीख का एक ट्रांजैक्शन, उसको हम देखते हैं क्या कहता है। लोन रीपेड, लोन को रीपेड किया गया है। लोन होता है लायबिलिटी और उसको पेड किया गया, तो जब लोन लिया गया था तो लायबिलिटी था, अब उसको पेड किया जाएगा तो लायबिलिटी घटेगा। जब लायबिलिटी बढ़ता है तो क्रेडिट, घटता है तो डेबिट। यहाँ पर लोन यानी लायबिलिटी घट रहा है तो लोन अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे, और लोन में आपने पेड क्या किया, कैश किया, तो कैश अकाउंट क्रेडिट, यहाँ पर क्रेडिट पार्ट गोज आउट। कितने का लोन पे-, पेमेंट हुआ है अभी आपका, सात हज़ार रुपये का, सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड। हमें क्या मतलब है कैश से, यहाँ पर कैश क्रेडिट है तो कैश बुक को हम क्रेडिट कर देंगे सेवन थाउजेंड रुपीज़ से और लिखेंगे बाय लोन अकाउंट और डेट डाल देंगे फरवरी 16। क्लियर है? तो इस तरीके से हम सारा काम करते जाएंगे। 16 तारीख के बाद आपका है 22 तारीख। 22 तारीख को देखते हैं क्या हो रहा है। Paid for travelling expenses, travelling expenses हमने पेड किया है। ट्रैवलिंग एक्सपेंस क्या है, नॉमिनल अकाउंट के रूल से ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस को हम डेबिट कर देंगे, debit all expenses, travelling expenses, expenses account debit कितने से, 500 रुपीज़ से, 500 से हमने इसे डेबिट कर दिया। और टू क्या पेमेंट किया, कैश पेमेंट किया, credit what goes out real account के रूल से 500 रुपीज़। हमें मतलब किससे है, कैश से मतलब है, क्योंकि हम कैश बुक बना रहे हैं। तो ये कैश बुक जो है आपका क्रेडिट है कैश 500 रुपीज़ से, हम 500 रुपीज़ से यहाँ पे क्रेडिट कर देते हैं और यहाँ पर जो हम लिखेंगे वो लिखेंगे travelling expenses, expenses. Ledger posting तो मैंने आपको सिखाई दिया है। कितना तारीख, 22 फरवरी। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हो गया आपका। अब यहाँ पर हम इस जर्नल एंट्री को पहले हटाते हैं, फिर बताएंगे। चलिए इसके बाद ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस तारीख था आपका 22 तारीख। अब आते हैं हम 23 तारीख को। 23 तारीख को क्या हो रहा है देखते हैं। Received from Dinesh Yadav and discount allowed. हम दिनेश यादव से रिसीव कर रहे हैं पैसा और उसको डिस्काउंट दे रहे हैं, मतलब हम परचेस किए होंगे, अब उसको हम पैसा पेमेंट कर रहे हैं।
गलत बात, हम पैसा रिसीव कर रहे हैं ना, अच्छा रिसीव कर रहे हैं तो इसका मतलब कि हम दिनेश यादव को क्या किए होंगे, सेल किए होंगे, तब दिनेश यादव हमको पैसा दे रहा है। क्लियर है? तेईस तारीख को पैसा आ रहा है मेरे पास, कैश अकाउंट डेबिट और डिस्काउंट दे रहे हैं नॉमिनल अकाउंट के रूल से, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट और दे रहा है क्रेडिट द गिवर कौन, यहाँ पर दिनेश यादव, दिनेश यादव को हम क्रेडिट कर देंगे। हम्म, दिनेश यादव को टोटल कितना देना था ये आप दिनेश यादव के सामने लिख दीजिए, सेवन थाउजेंड रुपीज़ दिनेश यादव को देना था, जिसमें से उसको हम डिस्काउंट दे दिए, जो मेरा एक्सपेंस है इनडायरेक्ट एक्सपेंस नॉमिनल अकाउंट के रूल से डेबिट किए, डिस्काउंट डेढ़ सौ रुपये का हमने डिस्काउंट दे दिया सात हज़ार में से, तो दिनेश यादव ने हमको दिया पैसा कितना, six thousand eight hundred fifty rupees. यहाँ पर हमको मतलब है कैश से, कैश से यहाँ पे डेबिट, तो हम यहाँ पर डेबिट कर देंगे कैश बुक को कितने से, six thousand eight hundred fifty rupees से, और यहाँ पर लिखेंगे हम टू दिनेश यादव, दिनेश यादव, और डेट डाल देंगे तेईस फरवरी। क्रिस्टल क्लियर है एकदम, कोई प्रॉब्लम नहीं। तेईस तारीख के बाद पच्चीस तारीख के ट्रांजैक्शन को हम देखते हैं। Paid to Yashpal and sons and discount allowed by them. हम अब पैसा पेड कर रहे हैं यशपाल को, इसका मतलब है कि हम उससे परचेज किए होंगे तब हम उससे पैसा पेड कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे debit the receiver Yashpal and son को हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे, यशपाल एंड सन्स डेबिट करेंगे और पेड कर रहे हैं तो मेरे पास से कैश जाएगा, credit part goes out, cash account credit. मुझे एक फ़ायदा हुआ है, डिस्काउंट मिला है हमको, उसने मुझे डिस्काउंट दिया है, तो यहाँ पे हो जाएगा डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट। अब देखिए टोटल यशपाल एंड सन को पैसा पेमेंट कितना करना था, वो इस यशपाल एंड सन के सामने लिखिए फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़। हमने पेड किया कितना, thirteen thousand seven hundred and fifty rupees, और हमें डिस्काउंट मिला कितना, टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का हमें डिस्काउंट मिला। तो हमने पैसा पेमेंट किया कि कितना किया, हमारे पास से कैश गया कितना, thirteen thousand seven hundred fifty rupees. तो कैश क्रेडिट है, हम यहाँ पर क्रेडिट कर देंगे कैश बुक को कितने से, thirteen thousand seven hundred and fifty rupees से। यहाँ पर लिखेंगे बाय और डेबिट साइड वाले का नाम जाएगा यशपाल एंड सन्स। डेट डाल देंगे पच्चीस तारीख का।
ओके, यशपाल एंड सन्स तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये से हमने यहाँ पे क्रेडिट कर दिया। इसके बाद 25 तारीख के बाद है आपका ट्रांजैक्शन 28 तारीख को। 28 तारीख को क्या है आपका? रेंट पेड किया गया है, paid rent for godown. Godown के लिए आपने रेंट पेड किया है। यहाँ पर 28 तारीख डेट है, यहाँ पे लिखेंगे रेंट अकाउंट और जीएसटी भी है, तो यहाँ पर जो जीएसटी लगेगा वो लगेगा input CGST account, input SGST account और टू क्या कर रहे हैं, कैश पेमेंट कर रहे हैं, क्रेडिट पार्ट गोज आउट, तो कैश अकाउंट को हम यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे। टोटल रेंट कितना पे किया गया है? टोटल रेंट जो है वो दस हज़ार का रेंट है और छः परसेंट अगर निकाल दोगे आप जीएसटी दस हज़ार का सिक्स परसेंट तो छः सौ रुपये, छः सौ रुपये तो हो जाएगा ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये। आपने कैश पेमेंट कितना किया? ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये। इसमें छः छः सौ रुपये आपने जीएसटी का भी दिया, तो ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये कैश अकाउंट यहाँ पे यानी कैश क्रेडिट है, हम ग्यारह हज़ार दो सौ को यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे, लेकिन नाम किसका जाएगा? सारे डेबिट साइड वाले का यहाँ पर नाम जाएगा। लिखते हैं बाय डेट डाल देते हैं 28 फरवरी। Rent account ten thousand rupees, input by input CGST account six hundred rupees और by input SGST account six hundred rupees. Clear है? तो इस तरीके से हम सारे कैश, जितना भी कैश का ट्रांजैक्शन है वो सारे हम CASH BOOK में रिकॉर्ड करते जा रहे हैं। इसके बाद आपका है 28 तारीख का ट्रांजैक्शन, इसको हम देखते हैं। एक और है आपका इसी में 28 तारीख का। ये क्या है आपका? Paid to Manoj general store in full settlement of their account of rupees eight thousand. तो यहाँ पर मनोज जनरल स्टोर को हम पेमेंट कर रहे हैं। Debit the receiver Manoj general store, real account के रूल से, पर्सनल अकाउंट के रूल से डेबिट कर दिया मैंने। कितना पेमेंट करना है इसको? Total eight thousand rupees. Debit the receiver eight thousand. कितना कैश पेमेंट कर रहे हैं हम, वो दिया है आपका कैश अकाउंट 8000 पेड करना था, 7600 रुपीज़ यहाँ पे हम पेड कर रहे हैं।
Debit credit according to dual aspect concept match करना चाहिए, नहीं मैच कर रहा है तो मैच करवाएंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हमको ज़रूर डिस्काउंट रिसीव हुआ है। 8000 पेमेंट करना था लेकिन हम 7600 ही पेमेंट कर रहे हैं, मतलब हमको डिस्काउंट रिसीव हुआ है। नॉमिनल अकाउंट के रूल से इसे हम क्रेडिट कर देंगे, credit all income discount received account 400 rupees. अब डेबिट क्रेडिट मैच कर गया according to dual aspect concept. हमें क्या मतलब है? हमें मतलब है यहाँ पर कैश से। कैश यहाँ पर क्रेडिट हो रहा है कितने से? 7600 रुपीज़ से। लिख दिया मैंने। इसके बाद यहाँ पर लिखेंगे बाय मनोज जनरल स्टोर और डेट डाल देंगे यहाँ पर 28 फरवरी। इस तरीके से आपका जो है वो CASH BOOK बन गया है। अब इसको हम बैलेंस करेंगे और देखते हैं कि क्या बैलेंस आता है, क्या फेवरेबल बैलेंस आता है या फिर नेगेटिव बैलेंस आता है, वो देखेंगे हम। चलिए बैलेंस करते हैं। अगर आप डेबिट साइड वाले को पूरा जोड़िएगा, ऐड करिएगा तो ये आएगा आपका 1,07,050 रुपया। टोटल करिए आप 1,07,050 रुपया। अब आप क्रेडिट साइड वाले को टोटल करिए तो आपका टोटल आएगा 79,650 रुपीज़। तो 1,07,050 रुपीज़ में से अगर आप माइनस कर दोगे 79,650 रुपीज़ तो बैलेंस जो आएगा वो 27,000 आपका 400 रुपये का बैलेंस आएगा। कितने का बैलेंस आएगा? 27,400 रुपये का यहाँ पर बैलेंस आया। 28 तारीख को यहाँ पर हम बैलेंस कर देंगे by balance CD carried down और यहाँ पे हम टोटल कर देंगे इसको 1,07,050 रुपीज़ से। टोटल हो गया। अब उस बैलेंस को हम यहाँ पर लेकर के आएंगे। फरवरी का आपका मंथ था, अब अप्रैल में लेकर के आएंगे, सॉरी मार्च में लेकर आएंगे। तो यहाँ लिखेंगे मार्च फर्स्ट। क्या होगा आपका? टू बैलेंस बीडी कितना? 27,400 रुपया। बात क्लियर है? मतलब आगे जब आप मार्च के मंथ का CASH BOOK बनाइएगा तो ये बैलेंस बीडी आपके बिजनेस में अभी कैश कितना है आप देख करके बताओ। आपके बिजनेस में जो कैश अवेलेबल है वो 27,400 रुपये का कैश अवेलेबल है। मतलब आप अपने बिजनेस के लिए यानी बिजनेस को चलाने के लिए 27,400 रुपये बिजनेस के अंदर है। इससे आप अपने बिजनेस के एक्सपेंस को, खर्च को कर सकते हो। तो ये मतलब हुआ आपका। तो CASH BOOK बनाने से हमको क्या पता चला? CASH BOOK बनाने से हमको पता चल गया कि 27,400 रुपये का अब मेरे बिजनेस में बैलेंस है, इसे हम अपने मर्जी से बिजनेस के अंदर खर्च कर सकते हैं।
तो cash book, single column cash book आपको क्लियर है, समझ में आया कि क्या है। अच्छा, CASH BOOK जो, अगर CASH BOOK की बात करें या कैश अकाउंट की हम बात करें तो वो हमेशा डेबिट बैलेंस शो करता है, क्योंकि डेबिट बैलेंस शो करने का ये मतलब है कि हमेशा बिजनेस में कुछ ना कुछ कैश होता है जो बिजनेस को चलाने में रखा जाता है। कहने का मतलब कि बिजनेस को चलाने के लिए पैसा होना चाहिए, और पैसा अगर मान लीजिए कि ये नेगेटिव बैलेंस शो करता है, अनफेवरेबल बैलेंस शो करता है, तो इसका मतलब है कि बिजनेस को चलाने के लिए पैसा नहीं है। इसीलिए CASH BOOK जो है हमेशा आपका डेबिट बैलेंस शो करेगा। ये भले ही आपको क्रेडिट साइड में दिख रहा है, लेकिन आया है ये डेबिट साइड की वजह से, इसीलिए ये सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये का डेबिट बैलेंस है। मतलब अभी बिजनेस को चलाने के लिए, बिजनेस के एक्सपेंस को कवर करने के लिए सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये बिजनेस के अंदर है। तो ये हमने आज आपको बता दिया सिंगल कॉलम CASH BOOK. इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम आपको बताएंगे डबल कॉलम CASH BOOK, यानी cash book with bank column. उसमें कैश कॉलम भी होगा और आपका बैंक कॉलम भी उसमें रहेगा। इसको आप दो चार क्वेश्चन लेकर के आप प्रैक्टिस कर लेना। अगर आपको इसमें फिर भी कुछ समझने में प्रॉब्लम हो, कोई दिक्कत हो, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.